नमस्कार प्यारे बच्चों, आज द हिंदू का एडिटोरियल मैं आपके सामने लेकर आया हूँ और इसको ही पढ़ाऊँगा। और क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर द हिंदू का एडिटोरियल पढ़ाई करें, तो द हिंदू का एडिटोरियल भी अच्छा है, द इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल भी अच्छा है। थोड़ा सा हम लोग मिक्सअप करके पढ़ेंगे तो और पढ़ने का आनंद ही हो जाएगा। इसको कॉकटेल बना करके अगर हम लोग पढ़ते हैं तो इसका आनंद ही कुछ और है। तो दोनों तरीके से हम लोग पढ़ते रहेंगे, घबराने की आवश्यकता नहीं है। मुझे मालूम है कि कैसे आप पढ़ेंगे, कैसे सीखेंगे, और आप थोड़ा सा उसके अनुसार अपने को चेंज करें। और लॉकडाउन चल रहा है, इस लॉकडाउन में आप अगर छुट्टियां मना रहे हों और ये सोच रहे हो कि रेस्ट का टाइम है, तो ये आपकी भूल है। और रेस्ट का टाइम नहीं है ये, बल्कि पढ़ने का टाइम है, पूरी तरह से यूटिलाइज़ करने का टाइम है। क्योंकि जैसे ही स्थिति थोड़ा सा सामान्य होगी, चीज़ें थोड़ा सा अपने बैकअप उसी रास्ते पे आएंगी जिस रास्ते से हम गुजरे हैं, तो आप एक अच्छी अवस्था में पाएंगे और एक आप एक मैच्योर बन करके उभरेंगे। तो ये जो मैं न्यूज़पेपर लेके आपके सामने आया हूँ, मैं मानता हूँ कि आप लोग इसको रेगुलर पढ़ रहे होंगे और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो रेगुलर पढ़ रहे हैं, कमेंट भी उनके आते हैं और बहुत अच्छा लगता है कि वो लोग पढ़ रहे हैं और उनको इसका लाभ आज नहीं कल मिलेगा। और न्यूज़पेपर रेगुलर पढ़ेंगे तो चार से पाँच दिन, छः दिन जाते जाते आपको समझ में आने लगेगा। एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन हो सकता है समझ में ना आए, क्योंकि स्टार्टिंग में मुझे भी प्रॉब्लम होती थी, मैं भी परेशान होता था। लेकिन धीरे धीरे अब लगने लगा ऐसा कि कुछ नहीं है, एक भी वर्ड ऐसा नहीं है कि जो मालूम ना हो, एक भी लाइन ऐसी नहीं है जो मालूम ना हो। हर चीज़ अपने आप बन जाती है। और कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट को निकालने आ जाना चाहिए। और कॉन्सेप्ट जो होता है वह धीरे धीरे आता है, एकाएक नहीं आता। फैक्ट जो होता है एकाएक आ सकता है, बट कॉन्सेप्ट को समझने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और एक बार कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ गया तो English language will be easy for you. So try your best and keep on reading it. इसको पढ़ना आप सीख लें और पढ़ते रहें। और आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं, टॉपिक की तरह चलते हैं, टाइम को यूटिलाइज करें। आपके साथ मैं हूँ, आपके बीच हूँ, इस छुट्टियों में आपके साथ मैं ये लेकर आया हूँ, तो इसको पढ़ते रहें, बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। यहाँ पे देखें एक हेडिंग लिखी हुई है, take over fears. Take over fears यहाँ पे लिखा हुआ है। और टेक ओवर फियर्स का तात्पर्य होता है कि डर को नियंत्रित करना। फियर्स का मतलब डर है, टेक ओवर का मतलब नियंत्रित करना, नियंत्रण में लाना। ये इंपरेटिव सेंटेंस है। फियर्स यहाँ पे नाउन फॉर्म है, टेक ओवर एक तरह से यहाँ पे वर्ब है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। कोई भी सेंटेंस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट हो सकता है इंपरेटिव बनाने के लिए। नीचे चलते हैं, डर को अपने काबू में लेना, अपने नियंत्रण में लेना। किस डर की बात हो रही है, किस डर की अवस्था की बात हो रही है, जिसको नियंत्रित करने की बात हो रही है, नीचे सब लिखा होगा। नीचे लिखा है a nuisance approach of Chinese investments using automatic route may have been better. A nuisance approach, एक सूक्ष्म जो प्रवृत्ति है, अप्रोच का मतलब विचारधारा या प्रवृत्ति, एक सूक्ष्म जो विचारधारा है ऑन चाइनीज इन्वेस्टमेंट, चाइना के निवेश के ऊपर, यूजिंग प्रयोग करते हुए, ऑटोमेटिक रूट, अकस्मात जो रूट है, ऑटोमेटिक का मतलब जो स्वचालित संबंधी है, जो स्वचालित या अपने से चलने वाला, एकाएक होने वाला, तो खुद चलने वाला जो रूट का रूट है उसको प्रयोग करते हुए चाइनी के निवेश के ऊपर जो एक सूक्ष्म अप्रोच है वह अप्रोच में have been, वह रहा होगा बेटर, बढ़िया रहा होगा। अब यहाँ पे देखिए आप सोच रहे होंगे सकता है, लेकिन प्यारे बच्चों आपको बता दें मे हैव जो है एक तरह से प्रयोग होता है, किसी पास की घटना में कोई बात हुई हो तो उसको आगे बढ़ाने की बात की जाए तो मे हैव मस्ट हैव एक तरह से पास की घटना में कोई बात हुई हो उसको बताने के लिए किया जाता है। मे हैव के बाद जो बीन है ये थर्ड फॉर्म में है, बी का थर्ड फॉर्म। फिलहाल ग्रामर भी देखते हैं, ग्रामर देखेंगे तो यहाँ approach is the noun form और ए आर्टिकल यहाँ लगा हुआ है। इसके पहले के हर लेक्चर में मैं बताते आ रहा हूँ कि जब ए आर्टिकल हो, आर्टिकल और नाउन के बीच में जो वर्ब आता है वह वर्ब या तो थर्ड फॉर्म होता है या तो आईएनजी फॉर्म में होता है और दोनों फॉर्म में वह एडजेक्टिव का कार्य करता है। यहाँ पर न्यूसेंस एक एडजेक्टिव फॉर्म है, थर्ड फॉर्म में यह पास्ट पार्टिसिपल है और पास्ट पार्टिसिपल ये अप्रोच को क्वालिफाई कर रहा है। अप्रोच ऑन होता है किसी चीज़ पर विचारधारा, किस बात विचारधारा, चाइनीज इन्वेस्टमेंट्स मेंट के साथ यह नाउन है। यूजिंग प्रयोग करते हुए, यह वर्ब का एनजी फॉर्म है, प्रयोग करते हुए, ते हुए के सेंस में जब वर्ब का एनजी फॉर्म आता है तो वह एडजेक्टिव का कार्य करता है और प्रेजेंट पार्टिसिपल वह होता है, ते हुए प्रेजेंट पार्टिसिपल के सेंस में यूजिंग है। और ऑटोमेटिक रूट, रूट यहाँ पे नाउन फॉर्म है, automatic is the adjective form. जिस वर्ड के अंत में आई सी आए, आई सी के साथ आने वाले 98% जो वर्ड होते हैं वह एडजेक्टिव का कार्य करते हैं। तो ऑटोमेटिक एडजेक्टिव रूट यहाँ पे नाउन है। मे हैव यहाँ पे मे हेल्पिंग वर्ब है, हैव के साथ बीन यहाँ पे थर्ड फॉर्म है, बेटर ये गुड का कॉम्परेटिव डिग्री दिया हुआ है। तो नीचे चलते हैं, अब देखना है कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर जो अप्रोच है वह ऑटोमेटिक रूट का पालन करते हुए वह बढ़िया रहा होगा, तो बढ़िया रहा होगा, जो लोग विचार किए वो बढ़िया होगा, ऐसी बात हो रही है। नीचे बढ़ते हैं। The government's decision to ban foreign country foreign direct investment FDI through the automatic route from neighbouring countries that share a land border with India has raised eyebrows. Full stop दिया हुआ है, मीनिंग निकालते हैं। द गवर्नमेंट्स डिसीजन, सरकार का निर्णय, to ban foreign direct investments, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश पे बैन लगाने के लिए, रोक लगाने के लिए, बैन का तात्पर्य रोक लगाना, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के ऊपर रोक लगाने के लिए सरकार का जो निर्णय है, थ्रू द ऑटोमेटिक रूट, स्वचालित रूट के यानी रास्ते तरीका के माध्यम से, फ्रॉम नेबरिंग कंट्रीज, विदेशी देशों से, जो पड़ोसी देश है उनसे, दैट शेयर जो बांटते हैं, जो प्रदान करते हैं, ए लैंड बॉर्डर, जिनका लैंड बॉर्डर शेयर हुआ है, यानी कि एक दूसरे के साथ लगा हुआ है विथ इंडिया के साथ। अब यहाँ तक पहले देखा, इंडिया के साथ एक दूसरे के साथ लगने वाले बॉर्डर वाले पड़ोसी देशों से स्वचालित रास्ते के माध्यम से प्रत्यक्ष विदेशी जो निवेश है उन पर रोक लगाने के लिए जो सरकार का निर्णय है वह निर्णय हैज़ रेस्ड आईब्रोज, किसने उठा दिया है आईब्रोज, ये इडियम है, क्या कर दिया है इसने? रेस आईब्रो का मतलब होता है चकित कर देना, भौवें सिकोड़ देना, चकित कर देना जैसे है। तो ये इडियम है, याद रखें, चकित कर दिया है, आज से चकित कर दिया है। तो रेस आईब्रोज, आपके पास नोट कॉपी है, तुरंत लिखें इसको। रेस आईब्रोज एक इडियम है जो एग्जाम में आता है। इसका अर्थ होता है आश्चर्यचकित कर देना या नाक भौवें सिकोड़ना भी होता है। अब यहाँ पे ग्रामर के हिसाब से देखा जाए, ग्रामर के दृष्टिकोण से गवर्नमेंट यहाँ पे अपोस्ट्रोफी के साथ आया हुआ है, इसके पहले द आर्टिकल है, तो जो द आर्टिकल है गवर्नमेंट के लिए नहीं है बल्कि डिसीजन नाउन के लिए है। टू बैन इन्फिनिटिव है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। प्यारे बच्चों, जो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है इस नाउन फॉर्म, और नाउन को क्वालिफाई करने के लिए आपको मालूम है कि एडजेक्टिव का प्रयोग होता है। यहाँ पे जो डायरेक्ट है ये एडजेक्टिव का कार्य कर रहा है और डायरेक्टली अगर एल वाई जोड़ा जाए तो वह एडवर्ब हो जाता है। यहाँ पे अगर एग्जाम में दे दिया जाए डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट्स तो आपको समझना पड़ेगा डायरेक्टली गलत है, इसलिए डायरेक्ट हमारा सही है। और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट शार्ट में जो लिखा है यहाँ पे एब्रीवेटेड फॉर्म है, यह एफ डी आई लिखा हुआ है, थ्रू एक प्रीपोजिशन है। ऑटोमेटिक रूट, रूट यहाँ पे नाउन है जिसके लिए द आर्टिकल लगा हुआ है, और इन दोनों के बीच में जो आई सी के साथ एडजेक्टिव है, फ्रॉम प्रीपोजिशन है, नेबरिंग कंट्रीज, यहाँ पे countries is the noun form, ये नाउन फॉर्म में प्रयोग किया गया है। और इसके पहले जैसा कि आप देख रहे हैं नेबरिंग, नेबर कंट्रीज नहीं लिखते हैं, नेबरिंग कंट्रीज लिखा जाता है। तो यहाँ पे पड़ोसी देश, वर्ब का एनजी फॉर्म है नेबरिंग, यहाँ पे देखिए एनजी फॉर्म में लिखा है एडजेक्टिव है क्योंकि कंट्रीज एक नाउन है, नाउन के पहले जो आईएनजी फॉर्म वर्ब का है वह एडजेक्टिव का कार्य करता है और नाउन को क्वालिफाई कर रहा होता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं दैट के बाद शेयर है, यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब का first form present indefinite tense को इंडिकेट कर रहा है और दैट एक रिलेटिव प्रोनाउन है। तो ध्यातव्य है कि यहाँ पे जो दैट है रिलेटिव प्रोनाउन है, तो रिलेटिव प्रोनाउन के जस्ट बाद प्रयोग होने वाले वर्ब को रिलेटिव प्रोनाउन के एंटीसीडेंट के अनुसार लिखा जाता है। तो यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन अर्थात दैट का एंटीसीडेंट कंट्रीज है जो प्लूरल है, इसलिए शेयर को फर्स्ट फॉर्म में लिखा गया है। ध्यान देने योग्य बात है कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लूरल होता है, वर्ब में जब एस या यस जोड़ते हैं तो वह वर्ब हमारा सिंगुलर फॉर्म में बनता है। A land border with India, Bharat के साथ जो बॉर्डर है, हैज रेस्ड, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, ये रेज आईब्रोज मैं आपको बता चुका हूँ, चकित होना, आश्चर्यचकित करना या नाक भविष्य सिकोड़ना भी होता है। जैसे होता है कोई चीज़ जब हम आश्चर्यचकित होते हैं तो हमारी भौवें जो होती हैं फैल जाती हैं या सिकुड़ जाती हैं, किसी बात पे आश्चर्यचकित होते हैं तो, तो वहाँ पे उसी सिचुएशन के लिए मोटिवेट करता है। आगे चलते हैं अगली लाइन की तरफ। This is mainly because the move is seen as aimed as China, Chinese investors who could exploit cheap valuation in the depressed economic conditions post lockdown to pick up equity. आगे चलेंगे, देखते हैं, थोड़ा सा आगे की तरफ भी बढ़ लेते हैं।
This is आगे है, uh, post lockdown to pick up equity interest in select companies, full stop दिया हुआ है। दिस इज मेनली बिकॉज, इसको नोट कर लें, इस तरह से लिखावट आता है जैसे दिस इज बिकॉज होता है। दिस इज बिकॉज एक फ्रेज है, इसका अर्थ होता है ऐसा इसलिए है क्योंकि, और बिकॉज के पहले मेनली लग गया, एक एडवर्ब है, इसके साथ मेनली एडवर्ब का कार्य कर रहा है इसको क्वालिफाई करने के लिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि द मूव, यह बदलाव, यहाँ पे मूव नाउन है, द आर्टिकल लगा और ये सब्जेक्ट काम कर रहा है। जो बदलाव इस सीन देखा जाता है एज एम्ड, एक लक्ष्य के रूप में देखा जाता है, लक्ष्य लगाने के रूप में देखा जाता है एट चाइनीज इन्वेस्टर्स, चाइना के निवेशकों के ऊपर यह लक्ष्य के रूप में देखा जाता है, हु कुड एक्सप्लॉयट, जो एक्सप्लॉयट कर सकते थे, जो नष्ट कर सकते थे चीप वैल्यूएशन, यानी कि जो बर्बाद कर सकते थे किस चीज़ को, चीप वैल्यूएशन। एक्सप्लॉयट का मतलब शोषण करना या बर्बाद करना या बेकार करना। चीप वैल्यूएशन, चीप वैल्यूएशन का तात्पर्य जो सस्ते स्तर पे जो मूल्यांकन है उसको नष्ट कर सकते थे in the depressed economic condition से, इस निराशाजनक आर्थिक परिस्थिति में पोस्ट लॉकडाउन, जो पोस्ट लॉकडाउन की इस निराशाजनक स्थिति उसमें टू पिक अप, उठाने के लिए, क्या उठाने के लिए कर सकते थे, इक्विटी, उठाने का मतलब बढ़ाने के लिए, इक्विटी समझौता, इंटरेस्ट, इक्विटी इंटरेस्ट जो समझौते की जो इंटरेस्ट है उसको बढ़ाने के लिए इन सेलेक्ट कंपनीज, कुछ चुनिंदा कंपनियों में। तो कुछ चुनिंदा कंपनियों में इक्विटी का इंटरेस्ट बढ़ाने की जो लॉकडाउन की स्थिति है, उस निराशाजनक आर्थिक स्थिति में जो सस्ता जो मूल्यांकन उसका वे एक्सप्लॉयट कर सकते थे, उसका मतलब दुरुपयोग कर सकते थे। एक्सप्लॉयट का मतलब तात्पर्य दुरुपयोग करने से है यहाँ पे। चूंकि ग्रामेटिकली अगर देखा जाए, ग्रामर के दृष्टिकोण से यहाँ पे चलेंगे तो move is seen present indefinite tense है और पैसिव वॉइस में लिखा हुआ है एज एम्ड। प्यारे बच्चों यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात है, बड़ा ही गूढ़ है यहाँ पे, और आपको समझना है कि बैंक का तैयारी कर रहे हो, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो क्लोज टेस्ट में प्रायः वर्ब का फॉर्म दिया जाता है, तो ध्यान रखिए जैसे एज है, एज के जस्ट बाद जो वर्ब आता है वह वर्ब थर्ड फॉर्म में लिखा जाता है, कुछ परिस्थितियों में आईएनजी फॉर्म होता है। एज और दोज दोनों नोट कर लें आप तुरंत अभी, एज और दोज के जस्ट बाद प्रयोग होने वाले वर्ब को थर्ड फॉर्म में या फिर आईएनजी फॉर्म में लिखा जाता है। तो चूंकि यहाँ पे एम्ड, ये जो कोई घटना एम्ड है तो पास्ट पार्टिसिपल है, तो यहाँ पे एज के बाद एम्ड है, अगर यहाँ फर्स्ट फॉर्म लिखे तो गलत हो जाएगा। और दूसरी बात कि एम के बाद प्रीपोजिशन एट आता है, एम एट आता है। चाइनीज इन्वेस्टर्स हु, इन्वेस्टर्स यहाँ पे ह्यूमन, अ, बीइंग है और ह्यूमन बीइंग के लिए हु रिलेटिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। और आगे कुड है, एक्सप्लॉयट फर्स्ट फॉर्म में है, चीप एडजेक्टिव है, वैल्यूएशन नाउन है, टी आई ओ एन के साथ जो वर्ड आए वह नाउन का कार्य करता है, ये नाउन है, और चीप यहाँ पे एडजेक्टिव आकर के वैल्यूएशन को क्वालिफाई कर रहा है। इन द डिप्रेस्ड, देखिए यहाँ पे दो आर्टिकल लगा है, डिप्रेस्ड के बाद इकोनॉमिक कंडीशंस लगा हुआ है। कंडीशंस क्या है, नाउन फॉर्म है। कंडीशन पोस्ट लॉकडाउन एक तरह से कंपाउंड नाउन है, और हम आपको बता चुके हैं कि द आर्टिकल या कोई आर्टिकल हो, आर्टिकल और नाउन के बीच में जो वर्ब आता है वह एडजेक्टिव के रूप में होता है, और वह एडजेक्टिव जो वर्ब का होता है वह दो ही रूप में आता है, या तो थर्ड फॉर्म में या तो एनसी फॉर्म में। यहाँ पे अगर फर्स्ट फॉर्म लिखा जाए द के साथ तो गलत हो जाएगा। डिप्रेस्ड जो निराशाजनक इकोनॉमिक के साथ आईसी के साथ यह एडजेक्टिव ये भी है, दो एडजेक्टिव एक साथ आ सकते हैं किसी एक नॉन को क्वालिफाई करने के लिए। पोस्ट लॉकडाउन टू पिक यहाँ पे इन्फिनेटिव है, equity is the noun form. In select companies, select company में, अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर सेलेक्टेड कंपनीज नहीं होगा क्या, तो प्यारे बच्चों यहाँ पे सेलेक्टेड अगर आप कर दें तो चुनी गई कंपनियां, चुनी गई कंपनियां का अर्थ नहीं बल्कि चुनिंदा कंपनियां जो हैं, चुनिंदा, चुनी गई नहीं चुनिंदा जो कंपनियां हैं, तो सेंस से सेलेक्ट कंपनीज लिखा जाएगा। आगे चलते हैं। India is, India is not alone in this fear of opportunistic takeovers as press note 3 2020 series of the commerce ministry described it. Full stop दिया हुआ है, मीनिंग निकाल लेते हैं फिर उसके आगे देखा जाएगा। India is not alone, Bharat अकेला नहीं है। इन दिस फियर, इस डर में, इस परेशानी में अकेला नहीं है। किस परेशानी में? ऑफ अपॉर्चुनिटी टेक ओवर्स, जो अवसरवादी, अपॉर्चुनिटिक चुनिस्टिक्स का मतलब होता है अवसरवादी, टेक ओवर्स का तात्पर्य जो नियंत्रण है, जो अवसरवादी नियंत्रण है इसमें भारत अकेला नहीं है। एज, क्योंकि जो press note, press note 3 2020 press of the commerce ministry, क्योंकि इसने जो मंत्रालय है, कॉमर्स मिनिस्ट्री का मतलब वाणिज्य मंत्रालय ने क्या किया है, डिस्क्राइब्ड इट, इसको बताया है, डिस्क्राइब्ड इट इसको बताया है। ग्रामर आप देख लिया जाए, ग्रामर के आधार पर चले, ग्रामर सीखना बहुत जरूरी है, वोकैबुलरी सीखना जरूरी है, अंडरस्टैंडिंग भी सीखना जरूरी है। India is the singular form, इसलिए इसके साथ इसका प्रयोग किया गया। एलोन नहीं, अकेला नहीं है, कैसा नहीं एलोन, एलोन यहाँ पे एडजेक्टिव है जो इंडिया को क्वालिफाई कर रहा है। इन दिस फियर, फियर यहाँ पे नाउन है, इस डर में, इस भय में। टेकोवर्स यहाँ पे नाउन का कार्य कर रहा है, और इसके पहले जो अपॉर्चुनिस्टिक है आई सी के साथ ये एडजेक्टिव है। अगर यहाँ पे लिखा जाए अपॉर्चुनिटी टेकओवर्स तो बेहतर नहीं होगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे अपॉर्चुनिस्टिक्स लिखना बेहतर है और सही एडजेक्टिव के रूप में। एज प्रेस नोट एक संस्था का नाम है। डिस्क्राइब इट, देखिए डिस्क्राइब ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस है। दूसरी बात यहाँ जानना ये जरूरी है कि कभी-कभी एग्जाम में क्या करता है, डिस्क्राइब्ड अबाउट इट कर देता है। तो डिस्क्राइब नोट कर लें अभी कि कुछ वर्ब ऐसे होते हैं, मैं बोल दे रहा हूँ, जैसे डिस्क्राइब है, कंसीडर है, रिगार्ड है, डिस्कस है, का प्रयोग जब वर्ब के रूप में होता है तो इनके बाद अबाउट का प्रयोग नहीं किया जाता है, सीधे ऑब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पे डिस्क्राइब्ड अबाउट it लिखना गलत होगा, इट सही है, सीधे सीधे इट इसके बारे में, इसके बारे का मतलब जो बात ऊपर बोली गई है उसके लिए इट का प्रयोग किया गया है। नीचे की तरफ बढ़ते हैं, इटली की बात हो रही है, आगे देखेंगे। Italy, Spain, France and Australia have already taken similar action to protect their business from foreign read Chinese investors fishing for distressed entities in need of cash in the post COVID nineteen scenario. Meaning निकाल के देखें यहाँ पे इटली, देशों का नाम, इटली की बात तो सुने होंगे, कोविड नाइन्टीन का प्रकोप बहुत ज़्यादा रहा है यहाँ पे, इटली में, स्पेन में, फ्रांस में, ऑस्ट्रेलिया में भी, चारों जगहों पे ये चार देश हैं। हैव, चारों के लिए हैव लगा हुआ है। ऑलरेडी टेकन, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, इन चारों ने पहले ही ले लिया है सिमिलर एक्शन, पहले ही समान रूप से कदम उठा लिया है टू प्रोटेक्ट, रक्षा करने के लिए अपने व्यवसायों का, फ्रॉम, कहाँ से रक्षा करने के लिए, फ्रॉम फॉरेन, रीड चाइनीज लिखा हुआ है, तो यहाँ रीड चाइनीज एक प्रकार से इन्वेस्टर्स के रूप में प्रयोग किया जाता है जो चाइना से जुड़ा हुआ है। जो विदेशी इन्वेस्टर्स हैं उनके, उनसे जो उनके व्यवसाय है उनका संरक्षण करने के लिए कदम उठाया है। और इन्वेस्टर्स कैसे हैं, फिशिंग फॉर डिस्ट्रेस्ड, जो fishing for distressed in in entities होता है, जो फिशिंग का मतलब मत्स्य से, मछली पालन से जो जुड़ा हुआ है या मछली पकड़ने के क्षेत्र से जो जुड़ा हुआ है, उनके जो निवेशक है मछली के लिए जो निवेश करते हैं। फिशिंग फॉर डिस्ट्रेस्ड एंटाइटीज, जो निराशाजनक जो समझौता है उसके लिए फिशिंग के संदर्भ में जो विदेशी निवेशक है उनसे अपने व्यवसाय को सुरक्षित करने के लिए इन चारों देशों ने समान कदम उठाया है। कहाँ पे, इन नीड ऑफ कैश, इस कैश की ज़रूरत में, कैश की ज़रूरत की अवस्था में, in the post COVID nineteen scenario, आगे के जो कोविड नाइन्टीन परिदृश्य है उसको दृष्टिकोण में रखते हुए। यहाँ पे देखिए कोविड है, कोविड बहुत बच्चे सोचते हैं कोविड क्या तात्पर्य है, सी ओ का मतलब होता है कोरोना, वी आई का अर्थ है वायरस और डी का यहाँ पे तात्पर्य है डिजीज, अर्थात कोरोना वायरस डिजीज जो 2019 में शुरू हुआ इसलिए 19 लिख दिया जाता है। ग्रामर देखा जाए, ग्रामर पे फोकस करते हैं। इटली के बाद यहाँ पे देखें हैव ऑलरेडी टेकन, और ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है और ऑलरेडी एक एडवर्ब है जो मेन वर्ब से ठीक पहले आता है, ऑलरेडी टेकन लिखा हुआ है। सिमिलर एक्शन, एक्शन यहाँ पे नाउन है, टेक एक्शन होता है कदम उठाना, और टेक एक्शन तो यहाँ पे एक्शन नाउन है जिसके लिए सिमिलर यहाँ एडजेक्टिव फॉर्म है। अगर सिमिलरली एक्शन कर दिया जाए तो गलत हो जाएगा क्योंकि एक्शन नाउन है जिसको क्वालिफाई करने के लिए एडवर्ब गलत होगा, इसलिए एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया। टू प्रोटेक्ट यहाँ पे इन्फिनेटिव है। देयर, ये जो देयर प्रयोग किया गया है चार कंट्रीज के लिए प्रयोग किया गया है, Italy, Spain, France and Australia के लिए। वे अपने अपने बिजनेस व्यवसाय प्लूरल फॉर्म में है। देखिए बिजनेस का आ, एक बार सी एच एस एल के एग्जाम में रॉन्गली स्पेल्ट में पूछा गया है। आपके एग्जाम अगर एस एस सी की तैयारी करो तो रॉन्गली स्पेल्ट और करेक्टली स्पेल्ट वर्ड आते हैं करेक्ट करने के लिए। तो बिजनेस की स्पेलिंग भी पूछी जा चुकी है, बिस्किट की स्पेलिंग पूछी जा चुकी है, ट्यूशन की स्पेलिंग पूछी जा चुकी है, ग्रामर मैथमेटिक्स की छोटे छोटे स्पेलिंग्स भी पूछे जाते हैं जो बच्चे इग्नोर करते हैं, उससे रोज फेस करते हैं लेकिन उसके बारे में जानते नहीं हैं। इसलिए बिजनेस की स्पेलिंग याद रखें। यहाँ पे foreign, rich Chinese investors, fishing, fishing यहाँ पे नाउन का कार्य कर रहा है, मत्स्य पालन से है, मत्स्य के लेन देन से है। अब यहाँ पे डिस्ट्रेस, इंटाइटिस, इंटाइटिस नाउन फॉर्म है, इसके पहले डिस्ट्रेस या पास्ट पार्टिसिपल में एडजेक्टिव है जो इंटाइटिस को क्वालिफाई करा है। और आगे इन नीड ऑफ, ध्यान रखिए फ्रेज बनता है इन नीड ऑफ, कभी कभी आ जाता है in need for, in need to, in need from. तो इन नीड के बाद प्रीपोजिशन, अ, फिलअप करने के लिए दिया जाता है, तो ध्यान रखिए नीड, नीड के बाद ऑफ का प्रयोग होगा, इन नीड ऑफ। लेकिन जब the need लगे तो द नीड फॉर होता है, द नीड फॉर होता है और इन नीड ऑफ होता है। तो यहाँ पे कैसा है in the post COVID nineteen scenario, scenario परिदृश्य, इसका जो रूपरेखा है जो चल रहा है, अ, नाइनटीन, अ, कोविड नाइनटीन का जो प्रकोप है उसकी जो रूपरेखा उसको सिनारियो बोला जा रहा है। आगे चलते हैं, China's investment in India has been on a sharp up curve in the last five years, full stop दिया हुआ, छोटा सा लाइन है। चाइना का जो इन्वेस्टमेंट है, जो निवेश है भारत में, हैज बीन रहा है on a sharp up curve, एक तेजी से परिवर्तन पे रहा है। अप कर्व का तात्पर्य है परिवर्तन, ऊपर की तरफ जो परिवर्तन हो, ऊपर की तरफ वृद्धि जो हो उसकी बात हो रही है। एक तेजी से बदलाव रहा है, बदलाव के ऊपर रहा है, किसी में बदलाव रहा है in the last five years, पिछले पाँच सालों में, पिछले पाँच सालों में रहा है। यहाँ पे ग्रामर बहुत ही एक अच्छा निकलेगा और बताया जा रहा है क्या ग्रामर में होगा। ध्यान रखिए इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नाउन फॉर्म है, इंडिया भी नाउन है, हैज बीन, ध्यान रखेंगे हैज बीन। अगर आपसे कहा जाए कि हैज बीन किस टेंस में है तो प्यारे बच्चों ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, क्योंकि हैज के साथ ये जो बीन है ये बी का थर्ड फॉर्म दिया हुआ है। और आप कहेंगे सर जिस सेंटेंस में लास्ट पास्ट फाइव ईयर्स आता है तो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आता है, हाँ आता है, लेकिन सिंस फार के साथ, ध्यान रखिए सिंस फार के साथ अगर टाइम दिया हो तो सेंटेंस परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस भी बनता है, सेंटेंस परफेक्ट में भी बनाया जा सकता है। दूसरी बात जो ध्यान देने योग्य यहाँ पे है वह यह है कि इन द पास्ट ईयर्स, जैसे लिखा हुआ है, जब इन के साथ in the last years, in the past years, in the past four years, in के साथ जब ऐसा आ जाए तो वह सेंटेंस हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में फॉलो किया जाता है। ये टेंस के रूल पे क्वेश्चन बनता है। तो देखिए in the last five years इनके साथ है, has been present perfect tense में फॉलो किया गया है। आगे चलते हैं अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू एक फ्रेज बनता है, इसका अर्थ होता है इन अकॉर्डेंस विथ के अनुसार। इन अकॉर्डिंग टू का अर्थ है के अनुसार, किसके अनुसार? ए ब्रुकिंग्स इंडिया स्टडी, एक जो ब्रुकिंग की भारत का अध्ययन है, ब्रुकिंग इंडिया एक संस्था है, जिस संस्था के जो अध्ययन है उसके अनुसार। अब आगे कॉमा दिया हुआ है, the total current and planned investment, The total current and planned investment by Chinese entities is over 26 billion dollar. Chinese capital आगे देखा जाएगा, फुल स्टॉप यहाँ दिया हुआ है। इस बुकिंग्स के India study, Brookings India study के अनुसार अगर देखा जाए तो कहा जा रहा है कि the total current and planned investment, जो समूचा या संपूर्ण जो वर्तमान और सुनियोजित जो निवेश है, प्लांट का अर्थ है सुनियोजित निवेश जो है बाय चाइनीज इंटाइटीज चाइना समझौता के द्वारा, इज वह है, ओवर का अर्थ है से ज़्यादा, कितने से ज़्यादा है, 26 बिलियन, 26 मिलियन डॉलर से ज़्यादा है। तो ग्रामर अगर देखा जाए, यानी बताया जा रहा है कि जो एक लाइन में अगर अर्थ निकालना चाहें तो ब्रुकिंग इंडिया के अध्ययन के अनुसार जो वर्तमान समूचा और सुनियोजित जो निवेश है चाइना समझौता के द्वारा वह 26 बिलियन के डॉलर से कहीं ज़्यादा है, उसे कहीं ज़्यादा पाया जाता है। ग्रामर अगर देखना चाहें, ग्रामर भी देख लें यहाँ पे, क्योंकि ग्रामर भी ज़रूरी है आपके लिए। यहाँ पे total current and planned investment ध्यान रखें, इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नाउन फॉर्म है, मेंट के साथ जो वर्ड आता है वह प्राय नाउन होता है। और इसके पहले देखिए टोटल करेंट, ये current is the adjective form, total भी एक तरह से एडजेक्टिव है, करेंट टोटल करेंट एक साथ लिखा जा, जा सकता है। Current and plant, plant verb का थर्ड फॉर्म भी पास्ट पार्टिसिपल भी एडजेक्टिव है, तो करेंट और प्लांट दोनों एडजेक्टिव हैं जो इन्वेस्टमेंट नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं। अगर करेंटली कर दिया जाए कि total currently and planned investment, तो प्यारे बच्चों गलत हो जाएगा और एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आप फेल कर जाते हैं। बाय चाइनीज इंटाइटिस, इंटाइटिस यहाँ पे नाउन फॉर्म है और इस जो वर्ब का प्रयोग किया गया है यह वर्ब जो है इन्वेस्टमेंट के लिए आया हुआ है, क्योंकि देखिए इन्वेस्टमेंट के लिए प्रयोग किया जा रहा है। कहा, कहा जा रहा है कि के अनुसार जो समूचा वर्तमान और सुनियोजित जो निवेश है चाइना के समझौते के द्वारा वह है, तो क्या है जो निवेश है, इन्वेस्टमेंट है। तो प्यारे बच्चों आप गलती कर बैठते हैं कि इंटाइटिस को देखते हैं और इंटाइटिस के अनुसार आर लगाने लगते हैं, तो बी अलर्ट, आप समझें और जो सब्जेक्ट उसी के अनुसार वर्ब लगेगा इन्वेस्टमेंट के लिए। ओवर का प्रयोग किसी चीज़ के ज़्यादा होने के संदर्भ में होता है। 26 बिलियन डॉलर है जो संकेत ये डॉलर का है। आगे चलेंगे जैसे 26 बिलियन, तो ध्यान रखेंगे जैसे डजन होता है hundred, thousand, crore, lakh, million, billion के पहले अगर कोई संख्या आ जाए, जैसे 26 यहाँ पे है, तो बिलियन, करोड़, लाख, थाउजेंड को हम प्लूरल में नहीं लिखते हैं, इसलिए इसको प्लूरल में नहीं लिखा गया है। अगर लिख दें तो गलत हो जाएगा, नाउन का मिस्टेक हो जाएगा। नीचे की तरफ थोड़ा बढ़ते हैं। Chinese capital is invested not just in brick and mortar industries but in technology and fintech startups where Alibaba and, थोड़ा सा यहाँ पे लाइनिंग में थोड़ा सा मिस्टेक है, लाइनिंग में मिस्टेक है, पढ़ने में दिक्कत हो रही है। आइए देखते हैं। Tencent have funded a host of Indian names such as Paytm, Swiggy, Ola, Zomato and Big Basket, ये सब कंपनियों का नाम है। फुल स्टॉप दिया हुआ है यहाँ पे।
मीनिंग निकालते हैं। चाइनीज कैपिटल इज इन्वेस्टेड, जो चाइनी की पूंजी है, कैपिटल का अर्थ है पूंजी, उसे निवेश किया जाता है। Not just in brick and mortar industry, न केवल ब्रिक एंड मोर्टार इंडस्ट्री में। ब्रिक का मतलब ईंट से है, मोर्टार का मतलब गारा होता है। गारा का तात्पर्य है जैसे ईंट के साथ मिलाकर जो काम किया जाता है, जो भवन तैयार किया जाता है, उसे मोर्टार कहते हैं। और मोर्टार एक जो होता है, युद्ध के क्षेत्र में भी मोर्टार का प्रयोग किया जाता है। मोर्टार एक यंत्र होता है, उसके लिए भी किया जाता है। तो ब्रिक एंड मोर्टार इंडस्ट्री में ही केवल प्रयोग नहीं किया जाता है, बट बल्कि कहाँ कहाँ प्रयोग किया जाता है, एंड टेक्नोलॉजी, तकनीक में, और कहाँ प्रयोग किया जाता है, फिनटेक स्टार्टअप से। जो फिनटेक स्टार्टअप्स, फिनटेक का जो तात्पर्य है वह फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी से होता है। फिनटेक स्टार्टअप्स का मतलब है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, यानी कि वित्तीय जो तकनीक है, जो वित्तीय तकनीक है उसको फिनटेक स्टार्टअप्स कहा जाता है, में भी किया जाता है। तो कहा गया कि न केवल ब्रिक और मोर्टार इंडस्ट्री में चाइना की पूंजी को निवेश किया जाता है, बल्कि तकनीक और जो वित्तीय तकनीक है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। वेयर, जहां Alibaba and Tencent have funded, ये दोनों कंपनियां हैं जहां पे इन दोनों ने हैव फंडेड निवेश किया है, फंड दिया है। ए होस्ट, एक होस्ट को, ए होस्ट का मतलब होता है मेजबान से जो स्वागत करे, होस्ट को फंड दिया है आप इंडियन नेम से, भारतीय नामों के एक होस्ट को फंड दिया है। सच है जैसे कि Paytm, Swiggy, Ola, Zomato and Big Basket, इन सभी को उन्होंने एक होस्ट के रूप में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे मीनिंग के बाद देखते हैं, ग्रामर भी देखा जाए, ग्रामर के लिए भी आप लोग परेशान हो रहते हैं, ग्रामर भी देखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए जैसे लिखा हुआ है इज इन्वेस्टेड प्रेजेंट इंडिपेंडेंस का पैसिव है, वॉइस है, नॉट जस्ट इन, यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है नॉट जस्ट, तो प्यारे बच्चों नॉट जस्ट ऐसे लिखने का तरीका, नॉट जस्ट इन ब्रिक, तो देखिए नॉट के साथ आगे बट आता है, नॉट बट, जैसे नॉट ओनली और बट आल्सो होता है, तो जैसे नॉट के साथ ओनली नहीं है तो ऐसे बट के साथ आल्सो, आल्सो भी नहीं लगा है, तो नॉट और बट का प्रयोग किया गया है। और एक तरह से नॉट जस्ट का अर्थ नॉट ओनली का अर्थ दे देता है। यहाँ पे बट के बाद इन है, नॉट जस्ट के बाद इन है, ये पेयर होता है, जोड़े के साथ आते हैं। टेक्नोलॉजी नाउन है और फिनटेक स्टार्टअप्स वेयर, वेयर को ध्यान रखेंगे, वेयर आता है भरने के लिए, फिलअप करने के लिए क्लोज टेस्ट में। वेयर का अर्थ जहां भी होता है, कहाँ भी होता है, तो यहाँ पे जो वेयर ये कहाँ का अर्थ दे रहा है, तो वेयर जहां Alibaba and Tencent है फंडेड प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। होस्ट नाउन है, इंडियन नेम्स ये नाउन है, नेम्स या नाउन है, इंडियन एक तरह से एडजेक्टिव का कार्य कर रहा है। सच एज, सच एज एक साथ आता है, जैसे के अर्थ में आगे बताया जा रहा है पेटीएम, स्विगी, ओला, ये सब कंपनियों के नाम बताए जा रहे हैं, फिलहाल उसे आपको बहुत नहीं लेना देना है। आगे चलते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। It is quite possible that a move to curb और control Chinese investment in India Companies was always not a on cards and that COVID nineteen was a good excuse to pull the trigger, full stop दिया हुआ है। It is quite possible that, ये बिल्कुल संभव है कि, क्वाइट का मतलब बिल्कुल, पॉसिबल मतलब संभव, ये बिल्कुल संभव है कि ए मूव टू कर्ब, जो एक बदलाव है, टू कर्ब, कर्ब का मतलब परिवर्तन करने का, टू कर्ब परिवर्तन करने का जो एक बदलाव है, और कंट्रोल या नियंत्रित करने का चाइनीज इन्वेस्टमेंट, चाइना के निवेश को नियंत्रित करने का जो बदलाव है इन इंडियन कंपनीज, भारतीय कंपनियों में, तो भारतीय कंपनियों और चाइना को, भारतीय कंपनियों में चाइना के निवेश को नियंत्रित करने या जो परिवर्तित करने का यह जो एक बदलाव है, was always on the cards, यह हमेशा से निश्चित था। ऑन द कार्ड्स आप नोट कर ले, यह हमेशा से निश्चित था। ऑन द कार्ड्स एक ईडियम है प्यारे बच्चों, ऑन द कार्ड्स का अर्थ होता है जिसका होना निश्चित हो, जिसका होना निश्चित हो, तो that which can be necessarily done, जिसका होना निश्चित हो। ऑन द कार्ड्स, ये बार बार एग्जाम पूछा गया, कम से कम सौ बार पूछा गया है ईडियम के रूप में, इसको ध्यान रखें। ऑन द कार्ड्स, इसको येलो में मैंने बोल्ड भी किया हुआ है, जिसका हमेशा होना निश्चित था। एंड that Covid nineteen, और यह कि जो कोविड नाइन्टीन है, वाज ए गुड एक्सक्यूज, एक यह अच्छा बहाना था, एक्सक्यूज का अर्थ है बहाने के अर्थ में, ये एक अच्छा बहाना था to pull the trigger, trigger को पुल करने के लिए। पुल द ट्रिगर भी ईडियम है, और पुल द ट्रिगर का अर्थ होता है to make a final decision, to make a final decision अर्थात अंतिम निर्णय लेना, अंतिम निर्णय लेने के सेंस में। तो अंतिम निर्णय लेने के लिए एक अच्छा बहाना था। फिलहाल ग्रामर के हिसाब से देखें, देखें इसमें दो दो ईडियम है प्यारे बच्चों, इन दोनों ईडियम को बहुत बखूबी से आप तैयार कर लें। ये दोनों एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं और बार बार पूछे जाते हैं, ऑन द कार्ड्स और पुल द ट्रिगर. अब थोड़ा सा ग्रामेटिकली देखें, ग्रामर के आधार पे देखिए और आया है, और के पहले यहाँ पे ए मूव टू लिखा हुआ है, पॉसिबल इसके पहले था, पॉसिबल एक एडजेक्टिव फॉर्म है, क्वाइट पॉसिबल बिल्कुल संभव है। ये मूव यहाँ पे नाउन फॉर्म है। एक मूव के लिए आगे जब चलेंगे तो यहाँ पे वाज लगा हुआ है, ध्यान रखेंगे, अभी समझाएंगे। जैसे टू कंट्रोल, टू कर्ब और कंट्रोल, और के बाद देखिए कंट्रोल एक वर्ब है, और के पहले भी एक कर्ब वर्ब है। जब और के बाद या एंड के बाद जब वर्ब आए तो वह वर्ब और या एंड के पहले दिए गए वर्ब के अनुसार प्रयोग होता है। तो और के बाद यहाँ जो कंट्रोल है वह कर्ब के अनुसार है, कर्ब फर्स्ट फॉर्म में, इसलिए कंट्रोल भी फर्स्ट फॉर्म में लिखा गया है। और एक क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम यहीं पे, जैसे यहाँ टू कर्ब था और टू कर्ब के साथ अगर टू कंट्रोल भी कर दें तो गलत हो जाएगा, क्योंकि जब और या एंड के पहले इन्फिनिटिव हो टू के साथ तो आगे टू लगाना गलत होता है, टू हटा दिया जाता है, केवल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा जाता है। तो टू कंट्रोल लिखना गलत है, कंट्रोल लिखना सही है। इन्वेस्टमेंट नाउन बताया जा चुका है, कंपनीज वाज। ये देखिए बच्चे गलती करते हैं एक और, कंपनीज को देखते हैं और वर लगा देते हैं। तो सामान्य बच्चे जो अभी बिल्कुल फ्रेशर है, बिल्कुल नए हैं, जिनको जानकारी नहीं है, वहाँ गलती कर देते हैं। तो आप जो पढ़ते पढ़ते मैच्योर होंगे जान जाओगे कि ये कंपनीज के लिए वाज नहीं है, वाज जो प्रयोग किया गया है प्यारे बच्चों, वह ए मूव के लिए प्रयोग किया गया है। हम आपको पहले बता दें ए मूव के लिए आ गया है। तो ये जो बदलाव है वह हमेशा था, ऑन the cards होना निश्चित था जिसका। And COVID nineteen was, COVID nineteen के लिए वाज लगा है। एक गुड एक्सक्यूज, एक्सक्यूज यहाँ पे नाउन है, गुड एडजेक्टिव का फॉर्म कर रहा है, प्रयोग होगा, गुड का प्रयोग एडजेक्टिव के रूप में है। पुल द ट्रिगर लिखा हुआ है, ये आपको बताया जा चुका है कि ईडियम है जिसकी मीनिंग आपको बताई गई है कि अंतिम निर्णय लेने के लिए बाध्य होना या अंतिम निर्णय लेने के रूप में होता है। फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं देयर हैज ऑलवेज बीन, हमेशा से रहा है। देयर हैज ऑलवेज बीन हमेशा से रहा है। क्या हमेशा से रहा है देखा जाएगा। अनईजी असामान्य स्थिति, ओवर द फैक्ट दैट इस बात पर कि there is a thin line की एक पतली रेखा है, दैट डिवाइड्स जो विभाजित कर देती है द स्टेट सेक्टर राज्य के क्षेत्र को जो विभाजित करती है from private enterprise in China, China में निजी उद्यम से, एंड सेवरल कंपनीज और कई कंपनियों से, देयर ट्रेस वहां पर जो ट्रेस है, लीकेजेस जो रास्ता, ट्रेस का अर्थ है जो लीकेज है, देयर ट्रेस का अर्थ है वहां पे जो रास्ता है, लीकेजेस रास्ता का जो लीकेजेस है, लीकेज का तात्पर्य जैसे होता है, सामान्य सी बात है, लीकेज होता है श्रृंखला या अनुबंध होना, जो समझौता होना, उसकी बात हो रही है। लीकेज बैक टू जो वापस उसकी जो समझौता है उस रास्ते पर, टू द सिक्योरिटी अपार्टस सुरक्षा के अपार्टस के प्रति, अपार्टस सुरक्षा का अपार्टस, अपार्टस का तात्पर्य है सामग्री या उपकरण ऑफ दैट कंट्री, उस देश के सुरक्षा के जो अपार्टस जो सामग्री है उनके प्रति जो वहां पे जो रास्ता का जो लीकेज है, समझौता है वापस उसके प्रति जो कई कंपनियां हैं और चाइना है, उन दोनों देशों में, चाइना में कई कंपनियों में, चाइना में कई कंपनियों में जो प्राइवेट इंटरप्राइज हैं उनसे राज्य जो क्षेत्र है, उन राज्य क्षेत्र को जो यह पतली रेखा है वह विभाजित कर देती है। पतली रेखा क्या है जो ऊपर बोली गई है, सारी बातें समझाई गई ऊपर, उसी की बात हो रही है। ग्रामर के दृष्टिकोण से देखें, देयर एक सब्जेक्ट है और जब देयर का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में होता है तो वह इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होता है जिसकी कोई मीनिंग नहीं होती। दूसरी बात कि देयर के बाद हैज या हैव भी आ सकता है, लेकिन हैज या हैव में से एक होगा, यह बात निर्भर करती है बाद वाले नाउन पे। बाद वाला नाउन यदि प्लूरल है तो यहाँ पे हैव का प्रयोग, और बाद वाला नाउन यदि सिंगुलर है तो यहाँ पे हैज का प्रयोग। तो देखिए यहाँ पे अनईजी असमान स्थिति या असमान दशा, ये नाउन है सिंगुलर फॉर्म में और इसके लिए हैज का प्रयोग सही किया गया है। ऑलवेज बीन, ऑलवेज का प्रयोग हैज और बीन के बीच में होता है, ऐसे ही ऑलरेडी का प्रयोग भी हैज और बीन के बीच में होता है, ऐसे ही ऑफन का प्रयोग भी हैज और बीन के बीच में किया जाता है। पैसिव बनाना हो तो बीन के बाद न लिखिएगा इन्हें, बल्कि बीन के पहले इन्हें लिखा जाता है। ओवर के ऊपर ये प्रीपोजिशन का कार्य कर रहा है।
ओवर एक प्रीपोजिशन होता है। ओवर द फैक्ट इस बात के ऊपर की there is, देखिए देयर फिर दैट के बाद फिर सब्जेक्ट है और ये इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट जिसकी कोई मीनिंग नहीं। यहाँ पे इज है अगर तो इसका अर्थ है कि आगे सिंगुलर नाउन होगा, जैसे ये थिन लाइन, ये सिंगुलर नाउन है, एक लाइन, एक रेखा की बात हो रही है। अगर यहाँ पे लाइन्स प्लूरल होता तो यहाँ इसके जगह आर प्रयोग किया जाता। That divides जो विभाजित करता है, अगर दैट के तुरंत बाद कोई वर्ब आता है तो that relative pronoun होता है, और रिलेटिव प्रोनाउन के जस्ट बाद जो वर्ब आता है वह वर्ब रिलेटिव प्रोनाउन के एंटीसीडेंट के अनुसार प्रयोग होता है। जैसे यहाँ पे यूसी आप देखते हैं कि लाइन सिंगुलर फॉर्म में है तो लाइन सिंगुलर में होने पर डिवाइड्स में यस जोड़ा गया है, और एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, डिवाइड में अगर यस हटा दे तो गलत हो जाएगा। विभाजित करता है the state sector from private enterprise in China and several, several के बाद आने वाले प्लूरल काउंटेबल नाउन प्रयोग होते हैं। तो सेवरल और मैनी के बाद जो नाउन आता है वह प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है। यहाँ पे भी क्वेश्चन बनता है। There trace leakages back, वहां पे जो लीकेजेस वो ट्रेस करते हैं, ध्यान रखेंगे यहाँ जो ट्रेस है एक तरह से प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है और देयर यहाँ पे सब्जेक्ट है, there subject इसलिए लीकेज प्लूरल नाउन है और लीकेज प्लूरल होने से यह ट्रेस प्लूरल वर्ब है फर्स्ट फॉर्म में, क्योंकि फर्स्ट फॉर्म प्लूरल फॉर्म होता है। Back to the secretary apparatus, apparatus यहाँ पे नाउन का कार्य कर रहा है जिसका मतलब उपकरण या सामग्री है। आप that country उस देश का, जिस देश की बात हो रही है ऊपर, उस देश के लिए ऐसा कहा जा रहा है।